Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम डिस्कस करेंगे 25 दिसंबर 2021 से related most important current affairs. तो लेक्चर को आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। लास्ट में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने उड़ीसा के चांदीपुर तट से high speed expendable aerial target का सफल परीक्षण किया है। इसका नाम क्या है? तो दोस्तों इसका नाम है अभ्यास। दोस्तों रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने उड़ीसा के चांदीपुर तट से स्वदेशी रूप से विकसित उच्च गति वाले हवाई लक्ष्य भेदी, जिसका नाम है अभ्यास, का 23 दिसंबर 2021 को सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इस उच्च गति वाले हवाई लक्ष्य भेदी अभ्यास के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं कि इसका काम क्या है। दोस्तों जब भी किसी मिसाइल का परीक्षण होता है तो उसके लिए एक टारगेट की जरूरत होती है। तो अब जो उच्च गति वाले हवाई लक्ष्य भेदी अभ्यास का निर्माण किया गया है तो उस मिसाइल के टारगेट के रूप में कौन काम करेगा? अभ्यास। यानी जब भी किसी मिसाइल का परीक्षण किया जाएगा तो उसके लिए टारगेट का काम कौन करेगा? उच्च गति वाला हवाई लक्ष्य भेदी, जिसका नाम है क्या? अभ्यास। तो आशा करते हैं कि ये बात आपको समझ में आ गई होगी। दोस्तों हाल ही में 23 दिसंबर को ही डीआरडीओ के द्वारा एक मिसाइल का भी परीक्षण किया गया है। इस मिसाइल का नाम है प्रलय मिसाइल। तो दोस्तों प्रलय का आशय ही होता है सब कुछ तबाह करने वाला। तो इसके बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं। इसके बारे में कल डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आज भी डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, तो ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों मिसाइल को मोबाइल लॉन्चर से लॉन्च कर सकते हैं। जो प्रलय मिसाइल है इसको हम मोबाइल लॉन्चर से आसानी से लॉन्च कर सकते हैं और कहीं से भी लॉन्च कर सकते हैं। यह एक न्यू जनरेशन की मिसाइल है जिसका वजन पाँच टन है, जो 500 से 1000 किलोग्राम तक के हथियार को ले जाने में समर्थ है। बात आई है दोस्तों डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में और इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? जी सतीश रेड्डी। अगला प्रश्न ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में जी और किस कंपनी ने विलय के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? आंसर होगा इसका सोनी। यानी हाल ही में जी और सोनी कंपनी ने विलय पर हस्ताक्षर किए हैं। तो दोस्तों इन कंपनियों के पूरे नाम सुनिएगा कि क्या नाम है इनके। तो सोनी का नाम है Sony Pictures Networks India Private Limited और जी का पूरा नाम क्या है? जी इंटरटेनमेंट इंटरप्राइजेज लिमिटेड। यानी अब ये दोनों कंपनियां मिलकर के एक ज्वाइंट कंपनी बनाएंगी आने वाले समय में। तो दोस्तों ये जो ज्वाइंट कंपनी होगी इसमें इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी होगी सोनी पिक्चर्स नेटवर्क इंडिया की और बाकी हिस्सेदारी होगी किसके पास? जी इंटरटेनमेंट इंटरप्राइजेज लिमिटेड के पास। दोस्तों इस प्रक्रिया में करीब आठ महीने का समय लग सकता है। इसके बाद एक ज्वाइंट कंपनी बनेगी जिसके सीईओ और एमडी होंगे कौन? पुनीत गोयंका, जो अभी वर्तमान में जी ग्रुप से जुड़े हुए हैं।
अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 के लिए भारतीय दल का सेफ डी मिशन यानी मिशन प्रमुख किसे बनाया गया है? आंसर है इसका हरजिंदर सिंह को। दोस्तों, हरजिंदर सिंह वर्तमान में आइस हॉकी एसोसिएशन के महासचिव हैं और इससे पहले उन्होंने साल 2018 में प्योंगचांग शीतकालीन खेलों में भारतीय दल का नेतृत्व किया था। दोस्तों, बीजिंग ओलंपिक या बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 में 4 से 20 फरवरी के बीच चीन की राजधानी बीजिंग में फरवरी में होने वाले हैं। तो इसके लिए मिशन प्रमुख किसे बनाया गया है? हरजिंदर सिंह को। हरजिंदर सिंह का काम क्या होगा मिशन प्रमुख के रूप में कि जो प्लेयर्स हैं या एथलीट हैं और जो कोच हैं उनको एक सुलभ वातावरण का निर्माण करेंगे, यानी जो संस्थाएँ हैं उनके बीच कोऑर्डिनेशन का काम करेंगे। कौन? हरजिंदर सिंह। चलिए फ्रेंड्स, विंटर ओलंपिक गेम्स के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। विंटर ओलंपिक खेलों का पहला संस्करण 1924 में फ्रांस के सेमोक्निक्स में आयोजित किया गया था। दोस्तों, भारत ने 1964 में पहली बार इसमें हिस्सा लिया था और अभी तक 10 संस्करणों में यह भाग ले चुका है। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पश्चिम बंगाल, मणिपुर और राजस्थान के बाद अब किस चौथे राज्य की विधानसभा ने मॉब हिंसा या मॉब लिंचिंग निवारण विधेयक पारित किया है? आंसर इसका झारखंड। दोस्तों, इसमें हर व्यक्ति के संवैधानिक अधिकारों और भीड़ से हिंसा की सुरक्षा की बात कही गई है। यानी जो मॉब लिंचिंग पर जो कानून बनाया है झारखंड में, इसमें हर व्यक्ति के संवैधानिक अधिकारों की और भीड़ से हिंसा की सुरक्षा की बात कही गई है। अब आप ध्यान से सुनिएगा, ये मॉब लिंचिंग क्या है। दोस्तों, होता क्या है कई बार कि भीड़ किसी भी व्यक्ति को मारने का काम करती है या उसे चोट पहुंचाने का काम करती है। तो दोस्तों, जब भी भीड़ किसी व्यक्ति को या व्यक्तियों का कुछ समूह भी हो सकता है, उसको चोट पहुंचाती है या टारगेट करके उसको मारने का प्रयास करती है, चोट पहुंचाने का प्रयास करती है, तो उसे ही हम मॉब लिंचिंग बोलते हैं। तो उससे निवारण के लिए झारखंड सरकार ने अभी हाल ही में एक नया कानून बनाया है और दोस्तों, ऐसा करने वाला झारखंड चौथा स्टेट है। इसके पहले पश्चिम बंगाल, मणिपुर और राजस्थान ऐसे बिल ला चुका है। दोस्तों, इस विधेयक में कानून बनाने पर भीड़ हिंसा के दोषी पर पाए जाने वाले जो लोग होंगे उन पर जुर्माने और संपत्तियों की कुर्की के अलावा तीन साल से लेकर उम्र कैद तक की सजा का प्रावधान है। यानी जो भी मॉब लिंचिंग के दोषी होंगे उनको उम्र कैद तक की सजा सुनाई जा सकती है। इसके अलावा यह कानून शत्रुतापूर्वक वातावरण बनाने वालों के लिए भी तीन साल तक की कैद और जुर्माने का प्रावधान करता है। झारखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंत सोरेन। गवर्नर कौन है? रमेश बैस। अगला प्रश्न डिस्कस करने से पहले आपको बता दें कि अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram Channel को जरूर ज्वाइन करिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस यानी नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे किस दिन मनाया जाता है? आंसर होगा इसका 24 दिसंबर को। दोस्तों, हर साल 24 दिसंबर को भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, यह दिन लोगों को संरक्षक आंदोलन के महत्व को उजागर करने का एक मौका प्रदान करता है। दोस्तों, इस दिवस को मनाने की शुरुआत कब से की गई थी? साल 2000 से। और 2021 की थीम क्या है? ध्यान से सुनिएगा, प्लास्टिक प्रदूषण से निपटना। अगला प्रश्न है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के दुर्गम और पिछड़े क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाओं को उपलब्ध कराने के लिए मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा एयर एंबुलेंस की शुरुआत की है? आंसर होगा उड़ीसा। दोस्तों, उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं कौन? नवीन पटनायक। तो उन्होंने अपने स्टेट में दुर्गम और पिछड़े क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाएँ उपलब्ध कराने के लिए मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा एयर एंबुलेंस की शुरुआत की है। इस योजना के तहत पहले चरण में राज्य के चार जिलों मलकानगिरी, नवरंगपुर, कालाहांडी और नुआपाड़ा के लोगों के लिए निःशुल्क सेवाएँ उपलब्ध कराई जाएँगी। इसके तहत विशेषज्ञ डॉक्टर जिला मुख्यालयों के अस्पतालों से रोगियों तक पहुँचेंगे। यानी दोस्तों, जो जिला अस्पताल के डॉक्टर होंगे वो रोगियों तक एयर एंबुलेंस के माध्यम से पहुँचेंगे। इस प्रमुख रूप से राज्य के आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लोगों की सेवा की जा सकेगी। यानी जो ये योजना शुरू की गई है, इससे जो आर्थिक रूप से कमजोर लोग हैं उनकी सेवा की जा सकेगी। तो याद रखना है, उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने अप्रैल 2022 से 100% साक्षरता के लिए किस अभियान को शुरू करने की घोषणा की है? आंसर है इसका नव भारत साक्षरता अभियान। दोस्तों, केंद्र सरकार ने 100% साक्षरता के लक्ष्य को हासिल करने के लिए अप्रैल 2022 से नव भारत साक्षरता अभियान शुरू करने का निर्णय लिया है। और दोस्तों, इसके लिए कैबिनेट नोट को अंतिम रूप दिया जा रहा है, यानी जो कैबिनेट है उसको अंतिम नोट के लिए इसे दिया जा रहा है। इस अभियान के तहत ऑनलाइन और ऑफलाइन माध्यम से देश में 15 वर्ष और उससे अधिक आयु वर्ग के 5 करोड़ निरक्षर लोगों को इसके दायरे में लाने का लक्ष्य रखा गया है। यानी दोस्तों, लगभग 5 करोड़ निरक्षर लोगों को इस मिशन के तहत या इस अभियान के तहत साक्षर बनाया जाएगा, ऑनलाइन या ऑफलाइन। दोस्तों, अब हम इन प्रश्नों के रिवीजन कर लेते हैं जिनको हमने आज डिस्कस किया है, तो ध्यान से सुनिएगा। एक बार फिर से रिवीजन करते हैं। पहला क्वेश्चन था, डीआरडीओ ने उड़ीसा के चांदीपुर तट से high speed expendable aerial target का सफल परीक्षण किया है, उसका नाम क्या है? तो इसका नाम है अभ्यास। जी और किस कंपनी ने विलय के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? आंसर है सोनी। बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 के लिए भारतीय दल का सेफ डी मिशन यानी मिशन प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? हरजिंदर सिंह को। पश्चिम बंगाल, मणिपुर, राजस्थान के बाद किस चौथे स्टेट की विधानसभा ने मॉब लिंचिंग निवारण विधेयक पारित किया है? आंसर इसका Jharkhand. National consumer rights day यानी राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? आंसर इसका 24 दिसंबर को। दोस्तों, अगला प्रश्न था, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के दुर्गम और पिछड़े क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाएँ उपलब्ध कराने के लिए मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य एयर एंबुलेंस की शुरुआत की है? तो उसका नाम है उड़ीसा। केंद्र सरकार ने अप्रैल 2022 से 100 प्रतिशत साक्षरता के लिए किस अभियान को शुरू करने की घोषणा की है? आंसर है इसका नव भारत साक्षरता अभियान। दोस्तों, ये थे आज के प्रश्नों का रिवीजन। अब हम जीके से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। पहला क्वेश्चन है, आईने अकबरी के लेखक कौन है या कौन थे? तो आंसर इसका अबुल फजल। हॉपमैन कप किस खेल से रिलेटेड है? टेनिस से रिलेटेड है। देशबंधु के नाम से कौन जाने जाते हैं? चितरंजन दास। अशोक चक्र में कितनी तिलियाँ होती हैं? 24। भारत में सबसे पहली फ़िल्म कौन सी बनी? राजा हरिश्चंद्र। सबसे छोटी हड्डी कौन है? शरीर की स्टेपीज, जो कि कान में पाई जाती है। सबसे बड़ी हड्डी है कौन सी? फीमर, जो कि जांघ में पाई जाती है। दोस्तों, मानव शरीर में कितनी पेशियाँ हैं? छह सौ उनतालीस, सॉरी, छह सौ उनतालीस मांसपेशियाँ हैं। और आरबीसीएस यानी लाल रक्त कणिका का जीवन काल कितना होता है? तो आंसर इसका 120 दिन। अब हम वो प्रश्न डिस्कस करेंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, तो ध्यान से सुनिएगा। पहला क्वेश्चन है 2022 विंटर ओलंपिक का आयोजन कहाँ किया जाएगा? दूसरा क्वेश्चन है, झारखंड के गवर्नर कौन है? अंतर्राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? और चौथा क्वेश्चन है, भारत में यानी भारत ने विंटर ओलंपिक में पहली बार कब हिस्सा लिया था? तो इन सभी प्रश्नों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। कल के आंसर दिए हैं महेंद्र सिंह, रूपाली ठाकुर, संदीप पांडे और खुशबू सिंह ने। तो आप भी आंसर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। दोस्तों, आप Studykar को खबरी ऐप पर फॉलो कर लीजिएगा, जहाँ पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएँगे। इसके अलावा अगर आप मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का Audio Course फ्री में ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एक रेफरल कोड यूज करिएगा, Studykar जीरो वन। दोस्तों, जैसे ही आप ये रेफरल कोड यूज करेंगे या ये कोड यूज करेंगे तो आपको इस कोर्स को ज्वाइन करने का मौका मिलेगा, वो भी फ्री में। आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह है। दोस्तों, आप राजा गुप्ता को अनअकैडमी पर फॉलो कर लीजिएगा, जहाँ पर आपको उनकी स्पेशल क्लासेस, लाइव क्लासेस मिल जाएँगी। और जो दिसंबर में अनअकैडमी पर कुछ बैचेज स्टार्ट हुए हैं, अगर आप उनको ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एक रेफरल कोड यूज करिएगा, राजा नंबर वन। जैसे ही आप ये कोड यूज करेंगे आपको उस कोर्स में छूट दे दी जाएगी। अगर आप कोई फ्री क्लास भी ज्वाइन करना चाहते हैं अनअकैडमी पर तो उसके लिए भी आप रेफरल कोड यूज करिएगा राजा नंबर वन। दोस्तों, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, जिससे Studykar को सपोर्ट मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।